गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की the Hindu editorial vocabulary की। vocabulary से आज का पहला वर्ड है at a cross roads. At a cross roads idiom की तरह यूज होता है, इडियम्स और फ्रेजेस की तरह यूज होता है ये word. At a cross roads का मतलब होता है हम ऐसे इंपॉर्टेंट कोई, अ, सिचुएशन पे है, ऐसे महत्वपूर्ण हम पड़ा, पड़ाव पर है जहाँ पे हमें कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना हो, उसे बोला जाता है at a cross roads. Example आप देख सकते हैं कि after earning my degree I am at a cross roads, I need to figure out which direction my life should take. ये बात कही गई है कि डिग्री प्राप्त करने के बाद मैं एक इंपॉर्टेंट ऐसे पड़ाव पे था जहां मुझे डिसाइड करना था कि मैंने कौन से फील्ड को चुनना है, मैंने किस तरफ आगे बढ़ना है। अगला हमारा शब्द है एथनिसिटी। एथनिसिटी यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है वर्ड। एथनिसिटी का मतलब होता है किसी खा-, जैसे विशेष धर्म के लोग होते हैं, सिख, ईसाई, मुस्लिम या हिंदू, तो उन लोगों के समूह को विशेष नस्ल, जाति या जातीय समूह को बोला जाता है एथनिसिटी। एथनिसिटी के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं नेशनैलिटी, रेस, बैकग्राउंड और कस्टम्स, ट्रेडिशंस। एंटोनिम्स है कॉम्बेटेंट, हॉस्टिलिटी, आइसोलेशन और इनकम्पैटिबिलिटी। एग्जाम्पल देख लीजिए, he said his ethnicity had not been important to him. दो व्यक्तियों की बात हो रही है कि एक व्यक्ति बोल रहा है कि उसकी जो जाति है या उस किस धर्म से वो संबंध रखता है, उससे उस व्यक्ति को किसी भी तरह का कोई फर्क नहीं पड़ता, वो महत्व नहीं रखता है उस व्यक्ति के लिए। अगला हमारा शब्द है इररिकंसाइलेबल। इररिकंसाइलेबल, इररिकंसाइलेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इररिकंसाइलेबल का मतलब होता है किसी चीज़ के हम कट्टर विरोधी हैं या फिर, अ, टस से मस ना होना अपनी बात पर, अपने बात पर अड़े रहना, दूसरों की ना सुनना, कट्टर रहना, अपने बात पर अड़े होना, परस्पर विरोधी होना एक दूसरे के, या चीज़ों में आपस में असमानता होना, बेमेल होना, उसे बोला जाता है इररिकंसाइलेबल। इररिकंसाइलेबल के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं कम्बेटेंट, हॉस्टिलिटी, आइसोलेशन और इनकम्पैटिबिलिटी। एंटोनिम्स है रिकंसाइलेबल, कंपैटिबल, कंपैटिबल, कंस्टेंट, कॉन्सोनेंट और कंसिस्टेंट। एग्जाम्पल देख लीजिए, these old concepts are irreconcilable with modern life. तो किन्हीं तरह के पुराने कंसेप्ट की, पुराने विचारों की बात की गई है कि ये जो पुराने विचार है, कट्टर या पुराने विचार है, ये बिल्कुल मॉडर्न लाइफ के साथ बिल्कुल भी मेल नहीं खाते हैं। अगला हमारा शब्द है प्रोवेनेंस। प्रोवेनेंस वर्ड यहाँ पे नाम की तरह यूज हुआ है। प्रोवेनेंस का मतलब होता है, प्रोवेनेंस का मतलब होता है किसी भी, अ, चीज़ का कहाँ से उद्गम हुआ है, उसका मतलब ओरिजिन पॉइंट कहाँ पर है, सोर्स कहाँ है, ओरिजिन कहाँ है, कहाँ से उसका विकास हुआ है, उद्गम स्थान, जन्म स्थान या उद्गम स्रोत, उसे बोला जाता है प्रोवेनेंस। प्रोवेनेंस के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं सोर्स, ओरिजिन, डेरिवेशन, बर्थ प्लेस और बिगिनिंग। एंटोनिम्स है एंड, कंक्लूजन, एंडिंग, डेथ और डेन्यूमेंट। एग्जाम्पल देख लीजिए, they try to understand the whole universe, its provenance और एंड फेट। तो किन्हीं व्यक्तियों की बात की जा रही है कि वो कोशिश कर रहे थे कि हमारा जो ब्रह्मांड है उसकी उत्पत्ति कैसे हुई है, उसका मतलब विकास किस तरह से हुआ है, तो ये लोग जानने की कोशिश कर रहे थे। अगला हमारा शब्द है प्रूडेंट। प्रूडेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है वर्ड। प्रूडेंट का मतलब होता है अपनी समझदारी से, अपनी बुद्धि से, विवेकपूर्ण तरीके से, चौकसी से, सावधानी से काम लेना, अपनी बुद्धि का प्रयोग करके विवेक से काम लेना, उसे बोला जाता है प्रूडेंट। सिनोनिम्स है केयरफुल, वाइज, जुडिशियस और सेंसिबल। एंटोनिम्स है इम्प्रूडेंट, फुलिश, केयरलेस और वेस्टफुल। एग्जाम्पल देख लीजिए, it is clearly prudent to take all precautions. तो सभी मतलब ये पूरी तरह से विवेक भरा काम था, एक बुद्धिमत्तापूर्ण ये कार्य था कि हमें सारी प्रिकॉशंस जो है वो लेनी चाहिए, इसी में बुद्धिमानी थी। अगला हमारा शब्द है स्टेलमेट। यहाँ पे नाम की तरह वर्ड यूज हुआ है। स्टेलमेट का मतलब होता है किसी भी काम में किसी तरह का कोई अड़ंगा होना, कोई गतिरोध होना, बाधा आना, अवरोध की स्थिति, गतिरोध की स्थिति, उसे बोला जाएगा स्टेलमेट। सिनोनिम्स है डेडलॉक, इम्पैस, स्टैंड स्टिल और स्टैंड ऑफ। एंटोनिम्स है प्रोग्रेस, एडवांस, हेडवे और एडवांसमेंट। एग्जाम्पल देख लीजिए, this stalemate must be resolved promptly. तो किसी तरह की उसी गतिरोध की या प्रॉब्लम की बात की जा रही है कि जो समस्या है ये प्रॉब्लम इसे जल्दी ही सुलझा जाना चाहिए, सुलझा लिया जाना चाहिए। अगला हमारा शब्द है अस्वेज्ड। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। अस्वेज्ड का मतलब होता है कोई बहुत अधिक गुस्से में है या स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो उस प्रॉब्लम में, उस स्थिति में उस गुस्से को थोड़ा सा शांत करना, धीमा करना, उसमें कमी करना या फिर आग बुझाना, उस सेंस में भी इस वर्ड का यूज होता है अस्वेज्ड का। अस्वेज्ड के सिनोनिम्स है अलाइंग, एलिविएटिंग, अपीजिंग, मिटिगेटिंग। एंटोनिम्स है सफरिंग, एक्टिवेटिंग, एजिटेटिंग और अराउजिंग। एग्जाम्पल देख लीजिए, the police try to assuage the angry mob. तो ये पुलिस की बात की जा रही है कि पुलिस ने क्या किया, जो गुस्सैल, गुस्से भरी, गुस्सैल भीड़ थी, मतलब काफ़ी आक्रोश भीड़ के अंदर, लोगों की भीड़ के अंदर काफ़ी आक्रोश था, तो उन्हें शांत करने की पुलिस ने कोशिश की। अगला हमारा शब्द है इनसरमाउंटेबल। इनसरमाउंटेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इनसरमाउंटेबल का मतलब होता है ऐसी समस्या या ऐसी प्रॉब्लम जो कि सॉल्व ही ना हो पाए, जिसको सॉल्व करना टेढ़ी खीर हो, मतलब ऐसा कोई काम या जिसका समाधान करना, जिसको सॉल्व करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, जिससे निपटना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, मतलब असंभव हो एक किस्म से, उसे बोला जाता है इनसरमाउंटेबल। इनसरमाउंटेबल वर्ड के सिनोनिम्स है इनसुपीरियबल, माफ कीजिएगा, इनसुपीरियबल, इम्पेसिबल, इनविंसिबल और अनबीटेबल। एंटोनिम्स है सरमाउंटेबल, अटेनेबल, कॉन्करेबल और वनरेबल। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, this the crisis doesn't seem like an insurmountable problem. तो किसी तरह के क्राइसिस की बात की जा रही है कि जो क्राइसिस है यह हमें नहीं लगता है कि इसका समाधान असंभव है, इसको मतलब इसको इससे निपटा जा सकता है, इसे सॉल्व किया जा सकता है। अगला हमारा शब्द है डिस्पेंसेशन। डिस्पेंसेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। वर्ड डिस्पेंसेशन का मतलब होता है किसी तरह का कोई नियम या कानून या कोई विधान है, कोई लॉ है, तो उस कानून से मतलब उस कानून से किसी व्यक्ति को छूट मिले, कुछ करने के लिए थोड़ी परमिशन उसको मिले, तो उसे बोला जाता है डिस्पेंसेशन। मतलब कोई न्याय व्यवस्था है, कानून व्यवस्था है, तो किसी एक व्यक्ति को उससे स्पेशल कोई छूट मिले, उसे बोला जाता है डिस्पेंसेशन, कोई कार्य करने की। सिनोनिम्स आप देखते हैं exemption, permission, licence, allotment. Antonyms है डिनाइल, वीटो और हार्शनेस और बैन। एग्जाम्पल आप देखते हैं, they were promised dispensation from military service. तो ये बात कोई स्टेटमेंट दे रहा है कि किन्हीं लोगों को ये छूट मिलिट्री सेवा में छूट दी गई थी कि उन्हें इस तरह से नहीं करना पड़ेगा, कि मिलिट्री सर्विस से उन्हें छूट दी गई थी, उन्हें ये वादा किया गया। अगला हमारा शब्द है अनरेस्ट। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। अनरेस्ट का मतलब होता है मतलब पूरी तरह से टर्मोइल होना, कहीं अशांति, बेचैनी, व्याकुलता या असंतोष की स्थिति, उसे बोला जाता है अनरेस्ट। सिनोनिम्स आप देखते हैं turmoil, agitation, disturbance, disorder, disquiet और ट्रबल। एंटोनिम्स है पीस, काम, हार्मनी और कंफर्ट। एग्जाम्पल देख लीजिए, the real danger is civil unrest in the east of the country. तो ये बात कही गई है कि सबसे बड़ा खतरा जो था कंट्री के जो ईस्ट की तरफ को था, वो सबसे बड़ा यही खतरा था कि वहाँ पे इस तरह के लोगों के बीच, जो सिविलियंस के बीच थे, उसमें अशांति बढ़ रही थी, व्याकुलता या बेचैनी, असंतोष की भावना बढ़ रही थी, तो सबसे बड़ा खतरा यही था। अगला हमारा शब्द है पैराडाइम। यहाँ पे नाउन की तरह वर्ड यूज हुआ है। पैराडाइम का मतलब होता है किसी भी चीज़ का एक आदर्श उदाहरण पेश करना, एक मिसाल पेश करना, उसे बोला जाता है पैराडाइम। सिनोनिम्स है model, pattern, example, standard. Antonyms है फ्लो, फेक, अटिपिकल सैंपल और अनटिपिकल एग्जाम्पलर। एग्जाम्पल देख सकते हैं आप, the way we create whole new paradigms of development. तो ये बात कही गई है कि विकास के हमने, डेवलपमेंट के हमने सारे ये जो उदाहरण पेश किए हैं, इसकी बात कही गई है। अगला हमारा शब्द है प्रोफिलगेट। प्रोफिलगेट वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रोफिलगेट वर्ड के दो तीन मैंने आपको मतलब पहले भी बताए थे। प्रोफिलगेट का मतलब होता है कोई व्यक्ति यदि अननेसेसरीली धन की या फिर समय की बर्बादी करता है, ऐसा करने वाला व्यक्ति, फिजूल खर्ची करने वाला या समय को बर्बाद करने वाला व्यक्ति, या फिर ऐसा व्यक्ति जो चरित्रहीन हो, आचरणहीन हो, उसे बोला जाता है प्रोफिलगेट। सिनोनिम्स आप देखते हैं प्रोडिगल, एक्स्ट्रावेगेंट, लिबर्टाइन, वेस्टफुल और डिसोल्यूट। एंटोनिम्स है फ्रूगल, इकोनॉमिकल, केयरफुल और प्रूडेंट। एग्जाम्पल आप देखते हैं, the most profligate consumer of energy in the world. तो ये बात कही गई है कि जो सबसे पूरे विश्व में सबसे एनर्जी वेस्ट करने वाला देश या उसकी व्यक्ति की बात कही गई है, जो सबसे ज़्यादा उपभोग करता है गैर ज़रूरी तरीके से एनर्जी का। अगला हमारा शब्द है एमेंसिपेशन। एमेंसिपेशन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। एमेंसिपेशन का मतलब होता है फ्रीडम मिलना, एकदम से आज़ादी मिलना, किसी के चंगुल से मुक्त होना, मोक्ष मिलना, उसे बोला जाता है एमेंसिपेशन। एमेंसिपेशन के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं लिबरेशन, रिलीज, रेस्क्यू, फ्रीडम और सैल्वेशन। एंटोनिम्स है कैप्टिविटी, बॉन्डेज, इम्प्रिजनमेंट और इनकार्सरेशन। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he calls it his very own emancipation proclamation. किसी व्यक्ति की बात हो रही है, किसी बात के लिए वो कह रहा है कि उसने इसे, प्रोक्लेमेशन का मतलब होता है घोषणा की, उसने इसे अपनी आज़ादी या अपनी मुक्ति की घोषणा की, इस तरह से उसने बात कही। अगला हमारा शब्द है अमीनेबल। अमीनेबल वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। यहाँ से दूसरा एडिटोरियल भी शुरू हो रहा है, हेडिंग आप देख सकते हैं। अमीनेबल का मतलब होता है खुशी से मानने वाला, कि हम कोई, हमें कोई बात बोल रहे हैं और हमें उसे खुशी से स्वीकार करें या वो कार्य करने के लिए हम हामी भरें, किसी के अनुकूल आचरण करने वाला, उसे बोला जाता है अमीनेबल। अमीनेबल का सिनोनिम्स है कंप्लायंट, प्लायंट, रिसेप्टिव और एग्रीएबल। एंटोनिम्स है स्टबर्न, ऑब्स्टिनेट, इनफ्लेक्सिबल और इंट्रैक्टेबल। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, I am amenable to any suggestions you may have, कि मैं वो सारी सजेशंस मानने के लिए तैयार हूँ। यदि तुम्हारे पास कोई राय है किसी काम करने के से संबंधित कोई बात कही गई है कि मैं तुम्हारी जो सारी सजेशंस है उसे मानने के लिए बिल्कुल मैं तैयार हूँ। अगला हमारा शब्द है वीर। वीर यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है, वर्ड। वीर का मतलब होता है किसी एक चलती हुई कोई वस्तु है या किसी कोई भी किसी की बात हो रही है कि एक सेम डायरेक्शन में हम जा रहे हैं और अचानक से हम वो डायरेक्शन चेंज कर दें, डेविएट हो जाएं उस डायरेक्शन से, उस दिशा से हम भटक जाएं, उसे बोला जाता है वीर, मतलब दिशा बदलना या मुड़ना। सिनोनिम्स आप देखते हैं टर्न, कर्व, डेविएट और डाइवर्ज। एंटोनिम्स है स्ट्रेटन, स्ट्रेट, कंटिन्यू और last. Straighten, straighten, stay, continue और लास्ट। एग्जाम्पल आप देखते हैं, the plane veered off the runway and crashed through the perimeter fence. तो ये हवाई जहाज की बात की गई है कि वो रनवे से डेविएट हो गया, मतलब दिशा बदल दी उसने, रनवे से वो भटक गया और फेंस में पेरीमीटर जो बाड़ लगा था, पेरीमीटर जो फेंस थी उससे वो क्रैश हो गया, टकरा गया। अगला हमारा शब्द है कम्प्लेक्शन। कम्प्लेक्शन वर्ड यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कम्प्लेक्शन का मतलब होता है किसी वस्तु या किसी किसी भी चीज़ का उसकी सामान्य अवस्था में होना, उसके स्वाभाविक रूप में होना। जैसे सपोज करो किसी का रंग काला है तो वो मेकअप मुकअप करके तो काला रंग उसका स्वाभाविक है, परंतु वो मेकअप करके क्या कर देता है, उसको अपना गोरा बना देता है। तो किसी भी चीज़ का उसके स्वाभाविक रूप में, उसके मूल रूप में होना, उसे बोला जाता है कम्प्लेक्शन। कम्प्लेक्शन के सिनोनिम्स आप देख सकते हैं नेचर, करेक्टर, टाइप, टोन और एक्सपेक्ट। एंटोनिम्स है डिसकलर, फेडिंग, अब्स्ट्रैक्ट और पीर। नेक्स्ट हमारा वर्ड है रिलेंक्विश। यहाँ पे वर्ब की तरह वर्ड यूज हुआ है। रिलेंक्विश का मतलब होता है किसी भी चीज़ को छोड़ देना, त्याग करना, छोड़ के चले जाना, that is called relinquish. Synonyms आप देखते हैं give up, abandon, renounce, surrender. Antonym से कीप, रिटेन, होल्ड और एक्वायर। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, he does not intend to relinquish power. किसी व्यक्ति की बात हो रही है कि वो सत्ता को मतलब छोड़ना नहीं चाह रहा था, वो शक्तियों का त्याग नहीं करना चाह रहा था। लास्ट वर्ड था आज के the Hindu editorial vocabulary से रिवीजन करते हैं जल्दी से। पहला हमारा वर्ड था at a cross roads. At a cross roads का मतलब होता है एकदम इम्पॉर्टेंट पॉइंट पर होना, एकदम इम्पॉर्टेंट पड़ाव पर होना, जहां हमें कोई कुछ ना कुछ डिसीजन, कोई ना कोई हमें निर्णय वहां पे लेना होगा, तो एक महत्वपूर्ण पड़ाव पर होना, उसे बोला जाता है एट अ क्रॉस रोड्स। अगला हमारा शब्द है एथनिसिटी। एथनिसिटी का मतलब होता है अलग-अलग धर्मों के लोग, अलग-अलग जाति या समूह के लोग, उन्हें बोला जाता है एथनिसिटी, नस्ल, जाति, दैट इज कॉल्ड एथनिसिटी। अगला हमारा शब्द है इरिकनसाइलेबल। इरिकनसाइलेबल का मतलब होता है एकदम से अपनी बात पर अड़े रहना, एकदम विरोधी या कट्टरता दिखाना, अपना ही मतलब अपनी ही बात ऊपर रखना, किसी की ना मानना, कट्टरता अपने विचारों में होना, उसे बोला जाता है इरिकनसाइलेबल। अगला हमारा शब्द है प्रोवेनेंस। प्रोवेनेंस का मतलब होता है किसी चीज़ का उद्गम, जन्म, उत्पत्ति कहाँ से हुई है, उसे बोला जाता है प्रोवेनेंस। अगला हमारा शब्द है प्रूडेंट। प्रूडेंट का मतलब होता है अपनी समझदारी से, अपनी बुद्धि का प्रयोग करके विवेकशीलता से कार्य करना, उसे बोला गया है प्रूडेंट। अगला हमारा शब्द है स्टेलमेट। स्टेलमेट का मतलब होता है किसी भी तरह का कोई ठहराव या किसी काम में किसी तरह की कोई अड़ंगा या अवरोध या कोई प्रॉब्लम आना, उसे बोला जाता है स्टेलमेट, ठहराव, अवरोध या गतिरोध की स्थिति। अगला शब्द है अस्वेज। अस्वेज का मतलब होता है किसी को बहुत अधिक गुस्सा आ रहा है तो उसको शांत करना, या किसी तरह की कोई समस्या है बहुत वो बढ़ चुकी है तो उस समस्या, उस कठिनाई को थोड़ा सा कम करना, अनप्लेजेंटनेस को कम करना उसकी, दैट इज कॉल्ड अस्वेज। अगला शब्द है इनसरमाउंटेबल। इनसरमाउंटेबल का मतलब होता है ऐसा कार्य जो कि बिल्कुल से बिल्कुल ही असंभव हो, जिसे किया ही ना जा सके, that is called insurmountable. Insurmountable. अगला हमारा शब्द है डिस्पेंसेशन। डिस्पेंसेशन का मतलब होता है किसी भी तरह के कानून, कोई स्ट्रिक्टली कोई कानून है, कोई इस तरह से नियम है, तो किसी एक विशेष व्यक्ति को उस कानून या नियम से छूट मिलना, परमिशन मिलना, कुछ भी करने की, उसे बोला जाता है डिस्पेंसेशन। अगला हमारा शब्द है अनरेस्ट। अनरेस्ट का मतलब होता है लोगों में अशांति का माहौल, बुरी तरह से खराब माहौल होना लोगों में, उसे बोला जाता है अनरेस्ट। अगला हमारा शब्द है पैराडाइम। पैराडाइम का मतलब होता है किसी एक चीज़ का एक आधार, आदर्श उदाहरण, एक आदर्श मिसाल पेश करना, दैट इज कॉल्ड पैराडाइम। अगला शब्द है प्रोफेलगेट। प्रोफेलगेट का मतलब होता है समय या धन की पूरी तरह से बर्बादी करना, दैट इज कॉल्ड प्रोफेलगेट। अगला हमारा शब्द है एमेंसिपेशन। एमेंसिपेशन का मतलब होता है आज़ादी मिलना, किसी के चंगुल से छूटना, फ्रीडम मिलना, दैट इज कॉल्ड एमेंसिपेशन। अगला हमारा शब्द है अमीनेबल। अमीनेबल का मतलब होता है एकदम से फ्लेक्सिबिलिटी होना, कि जो कोई बात बोल रहा है उसके, उसका अनुसरण करना, उसे मान लेना, स्वीकार करना, हामी भरना, हाँ करना अपनी, दैट इज कॉल्ड अमीनेबल। अगला हमारा शब्द है वीर। वीर का मतलब होता है किसी भी कोई एक वस्तु किसी एक डायरेक्शन में जा रही है और एकदम से वो डेविएट हो जाए, मतलब मुड़ जाए किसी से टकरा कर, दैट इज कॉल्ड वीर। अगला हमारा शब्द है कॉम्प्लेक्शन। कॉम्प्लेक्शन का मतलब होता है किसी भी चीज़ का उसके स्वाभाविक रूप में रहना, उसकी नेचुरल फॉर्म में होना, स्वाभाविक गुण, स्वाभाविक रूप, उसे बोला जाता है कॉम्प्लेक्शन। और हमारा लास्ट वर्ड है रिलैंक्विश। रिलैंक्विश का मतलब होता है किसी को छोड़ के चले जाना, किसी को त्यागना, छोड़ना, छोड़कर चले जाना, दैट इज कॉल्ड रिलैंक्विश। तो ये लास्ट वर्ड था आज के the Hindu editorial vocabulary का। इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बन रही है चैनल पर। Thank you, thanks for watching.